नमस्कार दोस्तों, हेलो गाइस, कैसे हो? सो आज के वीडियो में हम बात करने वाले कि कैसे हम Aggregate functions को यूज करते हैं Joins के साथ। तो without wasting any more time let's get started. So guys, this is Prasad and welcome to PMGURU. So हम Aggregate functions को Joins के साथ यूज कर सकते हैं बहुत ही आसानी के साथ। सपोज करो कि आपको एवरेज सैलरी निकालनी है जेंडर वाइज, मतलब कि फीमेल्स के लिए कितनी एवरेज सैलरी है एंड मेल्स के लिए कितनी एवरेज सैलरी है वो आपको निकालना है। तो हम कैसे करेंगे? तो देखो, जेंडर जो कॉलम है ना वो हमारे एम्प्लॉइज टेबल का पार्ट है, ठीक है, एंड जो सैलरी कॉलम है वो हमारे सैलरीज टेबल का पार्ट है, ठीक है। तो पहले तो मुझे इन दोनों टेबल्स को Join करना पड़ेगा, राइट, मतलब कि हम इनर Join कर रहे होंगे यहाँ पे। एंड उसके बाद मुझे यहाँ पे एवरेज निकालना है जेंडर के हिसाब से, तो मुझे यहाँ पे जो जेंडर है उसके ऊपर ग्रुप बाय अप्लाई करना पड़ेगा, राइट। उसके बाद मैं यहाँ पे एवरेज सैलरी को अप्लाई कर सकता हूँ, ठीक है। इसको रन करके देख लेते हैं एक बार। अगर आपने अभी तक मेरे सभी वीडियोस देखे होंगे आपको ये चीज़ें समझ में आ रही होंगी, ठीक है। तो इसको रन करके देख लेते हैं। तो अगर मैं यहाँ पे इसको रन कर लूँ कि उसके बाद एम्प्लॉयज़ टेबल में कौन कौन से रिकॉर्ड है वो देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखो जेंडर कॉलम हमारे पास है male female M F, right. उसके बाद सैलरीज टेबल में हमारे पास यहाँ पे सैलरीज दी गई है, राइट। अब मैं आऊँगा नीचे, यहाँ पे मैं करता हूँ सेलेक्ट, ओके। उसके बाद ये डॉट जेंडर, तो यहाँ पे ई क्या है, मैं आगे चल के एम्प्लॉयज टेबल का एक अलाइस तैयार करने वाला हूँ जिसका नाम होगा E, right. E dot gender comma उसके बाद एस डॉट सैलरी, ओके। अब यहाँ पे एस क्या है, एस एज अलाइस में आगे सैलरी टेबल के लिए क्रिएट करने वाला हूँ, राइट। उसके बाद फ्रॉम, अब आते हैं नीचे एम्प्लॉयज, ओके। उसके बाद स्पेस लगा के मैं करता हूँ यहाँ पे ई जो अलाइस से एम्प्लॉयज टेबल का, ठीक है। उसके बाद हम करेंगे Join, ओके। उसके बाद सैलरीज एंड यहाँ पे मैं करता हूँ एस जो अलाइस से सैलरीज टेबल का, ओके। उसके बाद मैं यहाँ पे करूँगा on E dot E M P number is equal to S dot E M P number, ठीक है। ये हो गई कंडीशन, ठीक है। एम्प्लॉय नंबर जो है वो दोनों के अंदर कॉमन कॉलम है, मतलब कि जिसकी मदद से हम इन दोनों टेबल्स को Join कर सकते हैं, राइट, ओके। तो अब आते हैं नीचे और मैं यहाँ पे क्या करूँगा, जेंडर कॉलम के ऊपर ग्रुप बाय को अप्लाई कर दूंगा। क्यों? क्योंकि मुझे मेल एंड फीमेल दोनों के लिए जो सैलरी एवरेज वो निकालनी है, राइट। तो मुझे दो ग्रुप्स बनानी पड़ेंगी, एक होगा मेल का, दूसरा होगा फीमेल का। तो मैं यहाँ पे करूँगा ग्रुप बाय एंड उसके बाद ये डॉट जेंडर। तो अब इसकी मदद से क्या होगा कि जो मेल्स एंड फीमेल्स है उनकी अलग अलग ग्रुप बन गए, राइट। और अब मैं यहाँ पे एवरेज सैलरी को अप्लाई कर सकता हूँ, A V J in bracket salary, कि अब इस क्वेरी को रन कर लेते हैं कि ये रन होती है या फिर नहीं, ठीक है। ये कॉम्पीट कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मेल की जो एवरेज सैलरी वो है sixty three thousand seven hundred fifty five and जो फीमेल की सैलरी वो है sixty three thousand seven hundred and sixty nine, ठीक है। यहाँ से हमें समझ में क्या आ रहा है कि जो फीमेल की सैलरी है वो थोड़ी सी ज़्यादा है मेन से, राइट, मतलब कि एवरेज जो है वो ज़्यादा है मेन से। अब आगे बढ़ते हैं, देखो सपोज कि अगर आपको ऐसा जानना है कि कंपनी ने अभी तक मेंस को कितनी सैलरी पे करी है टोटल एंड फीमेल्स को कितनी सैलरी पे करी है टोटल, तो मैं यहाँ पे सिंपली एवरेज की जगह कर दूंगा सम, ओके, तो ये काम बन जाएगा, ठीक है। तो अब इस क्वेरी को रन करके देख लेते हैं। अब क्या होगा, सभी सैलरीज की एडिशन होगी मेल्स के लिए एंड फीमेल्स के लिए अलग अलग, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा नंबर है, ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा नंबर है, ये मैं पढ़ भी नहीं सकता। मतलब कि अभी तक मेल्स के लिए इतनी सैलरी दी गई है टोटल, मतलब कि हर एम्प्लॉय की हर मंथ की पकड़ के, राइट, मतलब कि सभी की एडिशन करके ये नंबर आपके सामने आ रहा है। तो समझ में आ रहा है, इस तरीके से आप Aggregate functions का यूज़ कर सकते हो Joins के साथ, बट वहाँ पे आपको ग्रुप बाय क्लॉज कैसे यूज़ करना है ये समझ में आना ज़रूरी है। ओके, तो मैं पहले यहाँ पे सम की जगह अगेन एवरेज कर लेता हूँ, क्योंकि ये नंबर पढ़ने में ज़रा आसान लगता है, ठीक है। ओके, तो आगे बढ़ते हैं। देखो अगर मैं यहाँ पे कर दूँ E E dot E M P number, तो क्या होगा, तो क्या होगा मुझे बताओ, क्या क्वेरी रन होगी या फिर एरर आएगा? क्योंकि देखो यहाँ पे हम जेंडर को कर रहे हैं ग्रुप बाय, यहाँ पे हम एवरेज सैलरी निकाल रहे हैं, तो यहाँ पे ई एम पी नंबर का कोई मतलब बनता नहीं है, ठीक है। ई एम पी नंबर हर रिकॉर्ड के लिए अलग है, तो यहाँ पे ये आना नहीं चाहिए। फिर भी देख लेते हैं एक बार कि ये क्या होगा। हर एक रिकॉर्ड के लिए एम्प्लॉय नंबर अलग होता है, तो यहाँ पे वैसे होना नहीं चाहिए। तो एक बार देख लेते हैं कि क्या होगा, ठीक है। समझ में आ रहा है क्या हो रहा है। यहाँ पे मैं एम्प्लॉय नंबर, एम्प्लॉय नेम, ऐसे जो कॉलम्स है जो हर रिकॉर्ड के लिए अलग है वो मैं यहाँ पे यूज़ नहीं कर सकता, राइट। SQL मुझे एरर थ्रो करेगा। मुझे लगता है कि पुराने MySQL वर्जन्स में ये रन हो जाता था, राइट, बट वहाँ पे क्या होता था कि जो फर्स्ट जेंडर का ऑकरेंस है, सपोज कि एम के लिए सपोज कि 11 नंबर का एम्प्लॉय नंबर है तो वो रिट्रीव हो जाता था, राइट। और अगर पहली बार अगर फीमेल आ रहा है 13 नंबर पे, तो 11 एंड 13 ये दोनों जो वैल्यूज़ है वो आउटपुट स्क्रीन पे आ जाती थी। बट उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। मोस्ट ऑफ वर्जन्स में आपको यहाँ पे एरर ही दिखाई देगा, राइट। तो अगर आपको कोई डाउट हो तो मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। एंड अगर ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक कर दो, और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना। एंड इस SQL सीरीज को अपने दोस्तों के साथ जिनको इसकी ज़रूरत है शेयर करना मत भूलना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए see you, have a good and bye.